ओके चलो start करते हैं इसका lecture इसमें अभी तख हमने electrostatic force start किया था electrostatic force electrostatic force point charge से start हुआ था हमने coulomb law किया coulomb law point charge पे लगाया फिर coulomb law करने के बाद हमने थोड़ा सा और level को increase किया rod और point charge के उपर coulomb law लगाया rod और point charge करने के बाद ring और point charge पे last time लगाया फिर कुछ periodic motions को डिसकस किया कि शायद कोई simple harmonic motion या periodic motion के अंदर कैसे detect करना है कि या check करना है कि charge SHM में है या नहीं है यह अगने डिसकस किया अब फिर continue करते हैं यह sheet no.3 है शायद आपकी handwritten sheet में sheet no.3 यह rod वाली problem हमने कर ली थी एक problem थी इसमें यह यह problem है इसके अंदर आपको कुल मिलाके तीन charges गिवन है पहला charge गिवन है minus q3 दूसरा charge गिवन है q2 तीसरा charge गिवन है minus q1 राइट यह तीन charges आपको question में गिवन है आपको यह कहा जा रहा है इस question के अंदर कि यह जो minus q1 है इस पे minus q3 ने and q2 ने force लगाई क्योंकि जो minus q1 है it is surrounded by two charges उन में से एक charge minus q3 और दूसरा q2 है तो minus q3 ने भी force लगाई और q2 ने भी force लगाई एक question मनता है कि charge minus q1 के उपर net force निकालो तो अगर question है कि minus q1 के उपर net force निकालो कौन लगाएगा force एक force minus q3 इस minus q1 को अपने से दूर क्या करेगा repel and q2 minus q1 को अपने से पास क्या करेगा attract तो दो vector यहाँ पे बनेंगे पर उसने यह बिल्कुल भी निकाहा कि net force निकालो उसने कहा force निकालो along x-axis x component of force निकालो मतलब forces तो दो act कर रही है यह भी कर रही है और यह भी कर रही है उसने यह कहा question में कि x-axis के along force निकालो अब x-axis के along एक force तो मुझे दिखाई दे रही है f12 वो तो अलड़ी x-axis के along है लेकिन जो f13 force है वो x-axis के along नहीं है वो x-y plane में है तो मुझे f13 का component लेना पड़ेगा इस x-axis के along और जो component आएगा उसमें f12 को add करना पड़ेगा तो net answer आएगा मेरे पास along x-axis तो x-axis के along अगर आपको force निकालनी है तो सबसे पहला करना पड़ेगा एक तो यह निकालनी पड़ेगी यह तो ही x-axis के along इसकी value क्या होगी इसकी value होगी 1 by 4 pi epsilon 0 magnitude of charge q1 into magnitude of charge q2 divided by इनके बीच में distance कितने है b, b का square तो 1 by 4 pi epsilon 0 q1, q2 by b का square क्या यह point clear है यहां तक? Similarly, minus q3 और minus q1 के ओपर जो force है 1 by 4 pi epsilon 0 q1 magnitude q3 divided by a का square तो forces का magnitude निकालने में तो कोई problem नहीं किसी को बस point यह कि अगर यह angle theta है तो यह angle भी theta है तो इसके दो component होंगे एक cos component और एक sin component क्यूंकि मेरको मेरा answer x-axis के अलोग निकालने है तो x-axis के अलोग net force क्या होगी? इन दोनों forces का sum जो होगा वो net force के equal होगी तो point clear है यहां तक? तो net force की जो value आएगी x-axis के अलोग वो इन दोनों का sum आएगा अब इन दोनों के sum में F12 तो मुझे पता ही है इसमें और इसमें force है यह रही 1 by 4 by epsilon not q1 q2 by b square and इसका component क्या होगा? F13 F13 का मतलब 1 और 3 के बीच में force तो 1 और 3 की force भी मुझे पता है 1 by 4 by epsilon not q1 q3 by a square into sin theta तो यह मेरे पास net force आ गई common निकालने ना इसमें से along x-axis पर question में यह पूछा गया था कि आप इसमें force निकालो net force x-axis के along किसके proportional है? तो ऐसा option आपको given होगा कि यह force इसके proportional है यह force इसके भी proportional है उनमें से यह option given था तो आपने यह option को mark करना है मेरा काम class में net force निकालने का है proportionality कौन किसके proportional होगा वो आपको option से अपने आप पता लग जाएगा तो क्या यह point सबको clear है? कि question कैसे करना है? ठीक और इसी sheet का एक बोलो Sir वो first step इसे बता दो उसको समझने आया कि वो f13 sin theta कैसे आया? first में क्या ने समझ में आया? तो वो जो आपने fx लिखा रहा है उसमें equal to f13 sin theta वाला बोलो जो पता रहा है f13 1 and 3 1 by 4 by epsilon 0 q1 q3 यह रहा f13 यह है तो इसके अंदर मैंने यह लिखा कि f12 का मतलब 1 not 2 के बीच में फोर्स मतलब q1 and q2 के बीच में फोर्स q1 q2 by b square ऐसी q3 और q1 के बीच में फोर्स q1 q3 by a square ऐसे है समया रहे है तो इस शीट में एक और पेंडिंग था बोलो जो एक जो फोर्स है इस माइनस ने इस माइनस को repel किया ठीक है इस प्लस ने इस माइनस को attract किया लेकिन सारे वیک्टर तो माइनस q1 पे ढूँकरने है ऐसा है ना माइनस q1 ने कुछ नहीं किया नेट फोर्स माइनस q1 पे निए केले कि तो q2 ने माइनस q1 को खिंचा, attract किया तो वیک्टर मेरी तरफ और इस ने इस minus q1 को repel किया तो इस तरफ vector draw इस पे उने है ठीक, तो point clear है यहां तक तो एक तो यह point है इसमें, दूसरा इसके अंदर ने एक और question था जो यह question था, यह वाला देखने में कुछ ऐसा लग रहा है, जैसे क्या complicated question है, है नीतना, ring वाली problems हम यह पहली बार नहीं कर रहे हैं, अगर आप plus 1 की बात करते हैं तो plus 1 के अंदर, यह ring वाली problem, circular motion में एक बार discuss हुई हुई है तो circular motion में, एक circle में ring घूम रही है, तो वो tight हो जाती है उसमें tension निकालो, ring की tension निकालो, ऐसी problem q हुई है, second ring वाली same problem की थी, surface tension की objectives के अंदर, जब surface tension की problem आती है कुछ लोग कहेंगे कि हमें याद नहीं, पता नहीं की भी नहीं शायद तीसरी problem ring की अब करेंगे, चौथी करेंगे magnetic effect में, चार बार यह ring की problem आती है तो आज आप सीख लोगे, तो surface tension और circular की problem भी clear हो जाएगी magnetic की भी हो जाएगी आज मानलो अगर आप यह छोड़ दोगे, तो हर जगा जहां को ring देखेगी ना, वह problem भी problem रहेगी हलागि मैं इसका end में shortcut बता दूँगा, आपको यह कुछ करने की जूरत नहीं पड़ेगी एंड में shortcut formula याद करेंगे इसका, बट अगर मैं सीधा कहूँ कि वह formula ऐसा होता है तो आप यह पूस सकते हो यह formula कहां से आया तो फिर उसके लिए detail और कल को थोड़ा सा भी complicated question हो गया तो फिर आपको question attempt नहीं कर पाऊगे तो इस वजे से मैं आपको पुरा detail में ही समझाता हूँ कि actual में ring की problem solve करते कैसे है सबसे पहली चीज़ आपको कि ring की problem तो last time भी की थी तो इसमें क्या खास है वो अलग problem है वो यह problem है ring इस तरीके से पड़ी हुई है और उसके axis पे चार्ज पड़ा हुए और वो move कर रहा है because ring का charge उस point charge को खींच रहे है यह problem ऐसी नहीं है यह problem ऐसी है कि suppose करो आपके पास एक ring है suppose आपके पास एक ring है कुछ इस तरीके से यह एक ring है ठीक है इस ring के उपर charge distributed है यह रहा कितना capital q ठीक है capital q रिंग के center पे एक charge है positive small q आप बस मुझे यह बताओ small q capital q को क्या करेगा repel मानतों यह चीज small q इस capital q को क्या करेगा repel और अगर मैं यह बोलता हूं कि यह ring is elastic in nature तो ring थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी रिंग अगर reprimand की तरह है यह थोड़ी सी elastic है तो थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी size में और capital q हम इसे repel करवा रहे तो ring अगर थोड़ी सी बड़ी हो जाए और एक equilibrium position इसने attain कर ली ठीक मालनों यहां पर आके यह रूख गई अब rubber band में तो ऐसा होते ही ना rubber band के नीचे mask लगा दो तो ऐसे यह भी रूख गया तो यह ring जब अपने size से काफी बड़ी हो चुकी है equilibrium पे तो आपको ऐसा feel नहीं होता इसमें tension आ जाएगी tight हो गया तो tension आ जाएगी rubber band में तो tension आ जाती है string को थीचती हो तो tension आ जाती है इसमें tension आ जाएगी तो मेरा पहला question है find tension in ring question बाब में solve करेंगे find tension in ring तो आप ring में tension निकाल तो क्या है तो ring की ऐसी जितनी problems आएगी उनमें एक ही technique है जिसमें tension निकालनी होती है circular rings की वो कैसे निकलती है वो आपको बताता हूँ तो पहला point clear है question को छोड़ो की sheet में क्या question है आप बस ये समझो कि आपको क्या निकालनी है tension निकालनी है ठीक है तो इस question के अंदर अगर आपको tension निकालनी है तो start करते है कि suppose करो ये एक ring है ठीक है इस ring के उपर capital Q charge है इस ring के center पे small Q charge है रिंग की tension का मतलब रिंग की force निकालना और रिंग की force निकालने का मतलब force है vector और vector कभी goal तो होता नहीं vector तो एक बिन straight होता है तो आपने क्या करना है एक standard procedure है इसका कि ring की इस type की problem जिसमें को tension निकालनी होती है आप इसका एक small element consider करें माल लो ये element है जिसकी length कितनी है DL आपने एक piece ले लेना है इसका चोटा सा बहुत चोटा ये बहुत बड़ा दिखाया है ताकि आखरी student को दिखे otherwise this element is very very small कितना DL ये रहां था फिर आपने क्या करना है आपने इसमें DL लेके आपने इसमें DL लेके ये लो इस DL element ने सेंटर पे ये सेंटर है ठीक सेंटर पे एंगल बनाया कितना एंगल बनाया theta इसने भी theta और यहां से ये भी theta तू थीटा तू थीटा तू थीटा आपको कि total angle theta ले सकते हैं। total angle theta दो आदादा क्या हुया हårt थीटा by two and theta by two तो यहां पर angle एंगल क्या मना theta theta थीटा? क्लिर है हां तक? इस ring के अंदर tension है, tension एक vector है तो आप वह जासे वह velocity tangential पनती थी ती थी Northwestern motion में velocity gagnential है तो tension भी tangential बुनेगी और tension मिशा equally and opposite कि यहां तक रूल क्लिर एऒ रिंग के अंदर अंदर टेंशन की प्रोप्ब्लम आएंगी पहला रूल कस र यह आप का मां लो सुपना जे और माल लो यह इसका यह y axis की लाइन है कुछ इस तरीके से ठीक क्या हुआ इसका फाइदा फाइदा यह हुआ कि अगर यह theta है तो यह angle भी क्या होगा theta, alternate angle clear है तो अगर यह theta है यह radius है और यह tangent है radius और tangent max में कितने angle पर होते हैं 90 तो अगर यह theta है तो यह वला angle कितना बना 90 minus theta right clear है यहाँ तक तो गोगि total angle इनकी बीच में 90 और यह y axis और x axis भी 90 पर होते हैं तो अगर यह 90 minus theta तो यह angle भी exactly क्या बनेगा theta clear है यहाँ तक तो यह theta और ऐसी अगर यह theta तो यह भी क्या बनेगा theta तो point number one clear है यह geometry clear है तो पहला procedure क्या है ring draw करो element लो tension tension td इस तरी केसे टिंगेंशल लो x y axis लो यह theta तो यह theta यह theta तो यह theta clear है online वालों को clear है yes sir तो यह एक point हो गया right आप को इतना याद करना पड़ेगा कैसे कुछ change हो गया तो कुछ change नहीं होगा कोई कुछ change नहीं होगा यह standard है ऐसे ही बनेगा हमेशा आप गोगे क्या frequency क्वेश्चन आने की बहुत कम बहुत कम इतना कम कि मुझे खुद नहीं बता गी किस साल में कब आया था आपको क्यों करवा रहे हो क्या पता आचाए रिंकी प्रप्लम ठीक है तो मुझे तो पता नहीं की आएग नहीं आएगा तो मैं तो करवाओं गई और फिर इतना लंबा कैसे करेंगे इसका अंसर याद करेंगे और क्या करेंगे तो आंसर सीधा याद करवाद हो फिर आप पूछोगे कि हुआ कैसे तो इसलिए पहले हुआ कैसे फिर एक लाइन का अंसर है सीधा अंसर दिया करेंगे ठीक पर अगर कल को क्वेश्चन चेंज हो गया या किसी और यूनिट के अंदर लगाना पड़ गया अब कितने अंसर याद करवाऊंगा या आप खुद आप आपको की जिन फील हुआ नहीं आप मुझे पढ़ना चाहिए अब मुझे सीध निकालनी है पढ़ोगे तो किताब पढ़ोगे किताब पढ़ोगे तो यह कोश्चन दो मिलेंगे फिर उसके मेथड भी वह लेंगे आपको गया बड़ लंबा कोश्चन है समझ में नहीं आ रहा क्या किया तो यह तो यह तेंशन एंटेंशन टी अब टेंशन के दो साइन थीटा है यह तक ठीक अब दूसरा कोईट ती कॉस थीटा एंट दूसरे को कर गए दूसरे को कर गया तो यह किढसल हो गया यह यह चोटा में बहुत हो बहुत चोट है अब सोचो अगर यह element बहुत चोटा है मैं चोटा बना रहा हूं इसे तो यह बहुत चोटा करने से यह angles भी बहुत ज्यादा चोटे हैं और अगर यह बहुत चोटा डागराफ मनें तो सांध्य कि ज्लीम बनेंगे धुर हूं जेंगे एटने पास हो जाएंगे कि आपको अपयर होगा कि वह कहां एक्टर रहे हैं टुअदस में यह बहुत चेज़िए जिए डी लाने के लिए और यह लोगी चाहिए जीए गाई अब ये Q ने इस element पर small charge कितने है DQ, total charge अगर Q है तो element की उपर कितने है DQ, तो इस Q ने DQ को क्या किया होगा? रिपेल, by a small force DF, इस DF की value क्या होगी? DF की value होगी 1 by 4 pi epsilon naught DQ into Q point charges और मान लो इसका radius अगर A है, divided by A का square, और अगर मैं बोल रोगे ring equilibrium में है, तो इसका मतलब DF force, upward force must be equal to downward force, तो equilibrium maintain होगा, क्योंकि X axis की forces को cancel हो गई, तो Y axis की forces को भी मैंने equate कर दिया, upward force is equal to downward force, क्या ये point clear है यहां तक? ठीक तो कहां से numerical problem start होगी, पहली equation क्या बनेगी, वो समझ में आ गई, कि ring expand हुई क्यों थी, electrostatic force of repulsion, अभी expand क्यों नहीं हो पा रही, क्योंकि 2T sin theta ने उसे क्या कर दिया, equate कर दिया, clear है? एक्स्क्यूज में सर, बोलो, सर, यहां Q, DQ को repel कैसे कर रहा है? क्या रही हो? फिर से बोलो? सर, यहां Q और DQ की repulsion कैसे हो रही है? यह positive नहीं है point charge, और यह भी तो positive है, तो positive, positive को क्या करेगा? repel? तो repel करेगा? ओके सर, ठीक है? तो आपको यह logic सम्मिया आया पहले, कि repulsion की force element पर क्या होगी? यह सम्मिया आया कि repulsion की force क्या होगी? और इसके अंदर equilibrium क्यों maintain होगा? क्योंकि ऊपर की force is balanced by नीचे की forces, ठीक है यहां तक यह पहला rule है, तो अगर कोई पूछे, टेंशन निकालो, question तो टेंशन निकालो, तो टेंशन निकालने के लिए यह equation से शुरू कर लेंगे, और टेंशन को निकाल लेंगे, जब भी maths में, एंगल छोटे होते हैं, बहुत 0 क्या होगा, 0, angle इतना छोटा है, कि वो 0.1 है, तो answer क्या होगा, 0.1, यह तब है जब angles बहुत छोटे हैं, और हमारे इस case में, angles सच में, छोटे हैं, और अगर angles छोटे हैं, तो यहां से df is equal to 2t sin theta can be written as theta, यह rule भी clear है यहां तक, ठीक समझ में आ रहे हैं यहां तक, अब last rule, दो चीज़ें और उसके पाद यह question खतम, पहला rule, df की value में dq क्या होगा, यह रहा dq, अब dq small charge रिंग के उपर, रिंग के उपर charges कैसे distributed होते हैं, रिंग के उपर charges या किसी भी body पर कैसे distributed होते हैं, तीन तरीके से charge distribution होती है, या तो lengthwise, या area wise, या volume wise, अगर आनलो आप ring ले रिंग भी by default thin ही होती है, तो इसके उपर जो charge है, वो lengthwise distributed होता है, अगर आप बात करते हो कि इसकी area wise, जैसे disk है, disk के उपर charge कैसे distributed है over its surface area, और ऐसी solid, जो जैसे कोई fair है, तो charge कैसे distributed है over its volume, तो point clear है यहाँ तक, ठीक, तो अब इस case में, इस case में, आपको क्या given है, कि total जो length है मानलो, अगर मानलो small a, radius है, small a, radius है, इस ring का, तो length कितनी है ring की, 2 पाए A, तो 2 पाए A length है, तो charge कितनी है ring का, capital Q, तो 2 पाए A length में charge कितनी है, capital Q, unit length में charge कितनी है, Q divided by 2 पाए A, और हमारी length कितनी थी small, कितनी dl, तो charge कितने Q divided by 2 पाए A, इंटू कितना, dl, ये क्या आ गया, dq, तो dq समझ में आ रहे है, charge per unit length को length से multiply करतो, dq आ जाएगा, तो point समझ में आ रहे हैं, हमने rod के case में भी बिल्कुल ऐसे use किया था, तो point clear है यहां तक, कि हमने इसमें क्या निकाला, हमने इसमें small charge निकाल दिया, कैसे निकाला, q by 2 by A into dl, clear है आतर, ठीक, तो जो force की problem की बात हो रही थी न, force की problem में charge क्या put करेंगे dq, वोने dq निकाला दिया, ठीक हो गया, अब last एक चीज और मुझे बतानी है, उसके पास यह question बिल्कुल solve हो जाएगा, कि वो ये, पता रही क्या हो रहा है, थोड़ो, देखो, suppose आपके पास, जैसे मैंने बताया कि ये एक ring है, और ये छोटा सा element है, कितना element है, dl, right, और ये total angle कितना था, 2 थी था, इसा radius क्या था, ए, तो आपने sector सुना होगा, ये sector है, तो angle is equal to arc by radius, ये सुना होगा है, तो angle इसमें कितना है, 2 थी था, आर्क कितनी है इसमें, dl, radius कितना है, तो आप 2 थी था को डी था बाए भी पूट कर सकते हो, तो जो मैंने equation बनाई थी, ये बनाई थी, df is equal to 2t sin θ, गर आपको याद हो, तो df is equal to 2t sin θ, ये equation मैंने आपको बना के थी, राइट, इस equation में, df is equal to 2t θ भी बनाया था मैंने, df की value क्या थी, 1 by 4 pi epsilon 0, q into dq by a square is equal to 2 into theta into t, एक ही बाजा है, 2 theta पहले लिख लो, dq मैंने अभी आपको निकालना सिखाया, 1 by 4 pi epsilon 0, q divided by a square into dq, dq क्या था, capital q by 2 pi a into dl, is equal to 2 theta, 2 theta किसके equal है, dl divided by a into t, तो dl से dl क्या हो गया, cancel, निकाल लेना t answer आगा, ये answer होगा, टेंशन का, ये answer होगा, टेंशन का, method क्लियर है, आपको कोगा ये तेंशन कुछी जाए, तो ये पूरा अपरेशन करना पड़ेगा, बैठके, पूरा खोलना पड़ेगा, और ये क्या ये 2 theta, theta, angle, ये कुछ निकालना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, बस पेपर में जाना सिधा माक कर देना है, क्या माक करना है, टेंशन का फॉर्मूला, 1 by 4 by epsilon 0, q into q by a का square, बस एक extra term है नीचे, 2 by, done, objective question है ये, तो अबजेक्टिव में सिधा answer होगा, आपको 2 by डिवाइड कर देना answer होगा, हाँ, होगा, ठीक है, तो क्या से तो यही करेंगे, मेरे से पूछोगे, तो में यही करूँगा, पर हाँ, अगर कोई और चैप्टर में मुझे कॉंसे यूज करना पड़े, तो मुझे कॉंसे पताए की कैसे लगाना है, क्लियर है तक, तो टेंशन आ गई, अब इस यह से इम स्टेप जो मैं करके दि इस क्वेश्चन में सिरफ प्रेंशन ही निकालने को कहा था, इस क्वेश्चन में आपको एक और कॉंसेप्ट यूज करने को कहा गया, जिसका नाम है यंज मॉडलस, अब यंज मॉडलस सुनते ही अब लोग सोते हैं अच्छा आप यह प्रॉपर्टी वोज यूज करवाए यह दो समझा दो यह ठोड़ दो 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 चीव चारा रहती है कि समझा कि अजाती है और इस कीट को शाट यज़ा लेकिन जब अब अप बजड़ करेंगे ना आपको दिखेंगे यह कुरशन अप्टेफिक्टिव के अंदर हैं तो फिर आप मेरे एक यूज की प्रॉब्ल्स तो मेरे कोई मुश्किल होगी तो अब वो यंग मॉडलिस की पूछेगा पका अब्जेक्टिट के अंदर यंग मॉडलिस की एक ही क्वेश्चन इसके ऊपर क्या है यंग मॉडलिस आपको कोई रिकॉर्डिंग सुनने की जूवतनी है उसकी एक लाइख बद सुननी है जम्भ मिently समझाने जा रहा हूँ उससे यंग मॉडलिस समझ में आ जाएगा यंग मॉडलिस के अंदर आपको यह बताया जाता था कि कोई बी अगर मान लो एक स्ट्रिंग गवन है आपको माननो आपको एक स्ट्रिंग गवन है ठीक है या कोई भी यह elastic in nature है elastic in nature है तो यहाँ पर इसकी length की रैंड यह एक मिक्रीक है L और force कैसे में F ठीक है तो आपने क्या किया इस reward को खींज के थोड़ा लमबा कर दिया कितना लमबा कर दिया L ड्याश कर दिया तो increase in length यह महलनो increase in length किनी है इसमे delta L तो delta L is equal to increase in length of the wire तो अगर आप delta L को original length से डिवाइड दरते हो, तो आपके पास क्या था है? longitudinal strain longitudinal strain is equal to delta L by L पॉइंट क्लियर है यहां तक? तो delta L by L longitudinal strain है young's modulus कहां use होता है young's modulus का मतलब कोई material elastic in nature है तो जो material elastic in nature है, वहाँ पर concept young's modulus का use होता है तो young's modulus का formula होता है कि stress divided by strain तो stress क्या है? force by area, strain क्या है? इसमें delta L by L तो यह formula आपने याद रखना है तो याद हो गया है इसमें इस question में क्या निकालने है आपको? अगर आप इस question को देखें तो इस question में आपको young's modulus निकालने क्या है इस पूरी वायर का मतलब ऊपर चो question चल रहा है find the young modulus of the wire and क्या गिवन है? आपको radius गिवन है वायर का small A और आपको एक और चीज़ भी गिवन है और वो है cross-sectional area A यह भी गिवन है cross-sectional area A गिवन है क्यों गिवन है? क्योंकि जब भी आप young modulus की problem solve करेंगे तो force F अपलाई की जाएगी कहाँ पर इसके cross-section area पर जैसे कोई भी अगर यह ring है यह ring की wire है यह cross-section area है तो pi A square area लेना अपने आपने क्या लेना है? wire का cross-section का area लेना है clear है यहाँ तक? ठीक? तो अब wire की tension निकाल चुके हो wire की अंदर की tension निकाल चुके हो उसके cross-section area से अगर divide कर देंगे तो इसका stress आजाएगा force by area यानि कि अगर मैं पूछू मेरे इस question में मेरे इस question में stress की value कितनी है तो आप बोलेंगे tension T divided by cross-sectional area force by area में force की जगा tension area जगा cross-section area clear है? तो मैंने पूछा कि यहाँ पर क्या निकालना है young modulus निकालना है तो young modulus में force by area delta L by L तो यह step पी क्लियर है यान तक ठीक है यान तक तो formula लिख रहा young modulus का अब tension T हमने अलड़ी निकाल ली जो भी वो किया था तो option पर depend करता है objective पर कैसा पूछा जा रहा है अगर answer T की form में है तो T की form में छोड़ तो मत पुट करो अगर वो बड़े form में है तो tension की value पुट करनी पड़ेगी यहाँ पर आपको tension की जगा into वायर की original length क्या थी उसका circumference कितना 2 pi A 2 pi A जब वायर बड़ी हो गई तो उसकी length कितनी हो गई 2 pi into A plus delta A क्योंकि जब वायर बड़ी होगी तो रेडिस भी पड़ा हो जाएगा पहले रेडिस कितना था A अब कितना A plus delta A यह step clear है यहाँ तक तो नई length कितनी है 2 pi A plus delta A कुरानी कितनी है 2 pi A clear है यहाँ तक तो इन्हें minus करेंगे तो यह क्या आपके पास increase in length delta A तो जहाँ पर delta जहाँ पर length यूज होनी है जहाँ पर question में L यूज होना है L का मतलब original length और original length कितनी है 2 pi A delta L कितने है 2 pi into delta A तो यहाँ से solve करके आपके पास क्या जाएगा यह answer आएगा या तो option में यह answer होगा तो T की form में mark कर देना नहीं तो हो सकता है tension की value जो मैंने उपर निकाली थी वो put करनी पड़े और answer आपको mark करना पड़े concept समझ में आगया कि how to calculate young's model ठीक है आने का chance rare है इस sheet पे NCRT यह sheet नहीं कुछ नहीं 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 किसमें नहीं कुछ नहीं आएगा शेट नमबर थी हो कर रहे है not for NCRT कुछ नहीं आएगा point charges पे आएगा इवर मैं मैं में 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 का पेपर देग रहा है 1221 का बहार भार भी टेबल पर प्ड़ी पड़ी है पहले तीन question प्वाइंट चार्ज की उपर ही आई है मेंस के अंदर भी कोई रोड रिंग नहीं आई पॉइंट चारज आर, Q1 Q2 Q3 ती थी पॉइंट चारज है question तो इतना भी मुश्किल paper नहीं है बड क्यूंकि हम तो सारे करेंगे हमें क्या पतागा, आपके भारी में क्या हैगा हम तो सारे करेंगे, अगर point charge आ जागे objective sheet number 3 थी है तो यह पहला question था कितने लोगों ने try की यह sheet okay check करते हैं doubts रहे doubts होंगे कुछ थोड़े से देखो तो इसके अंदर तू first question कितने लोगों को doubt है कि नहीं समझ में कैसे करना है कितने लोगों समझ में आया कैसे करना है okay ठीक है देखो सबसे पहली चीज first question के अंदर क्या given है आपको इसमें first question के अंदर आपको ऐसा given है कि 2 charges है एक Q और एक Q straight line में है straight line में 2 charges है और यह एक तीसरा charge है minus Q जो किस में घूम रहे है इना circle circle में घूम रहे है कैसे घूम रहे है इस जो AB line है यह जो 2 charges है इसके perpendicular plane में घूम रहे है तो यह AB charge बिल्कुल screen पे उपर है minus Q out of plane यानि कि इसके perpendicular plane में है कुछ इस तरीके से तो point clear है यह तक तो AB charge हुए वो जो 2 charges है वो AB इस तरीके से पड़े हुए and minus Q charge हुए वो इस तरीके से इसके नतर घूम रहे है point clear है यह यह तक question यह है कि minus Q charge घूम रहे minus Q charge किस में घूम रहे है तो हमें क्या निकालनी पड़ेगी, कि कौन प्रोवाइड कर रहा है इसमें, सेंटियृपिटल और हमने, finally निकालना क्या है, हमने निकालना है, फिसन कि सिंबल क्या होता है, ओमेगा, ऐंगुलर व्लोसिटी ओमेगा, तो इसका मतलब centripetal force जो भी होगी उसकी value इसके साथ equate की जाएगी centripetal force के दो फॉर्मूला से है या तो mv square by r है या mr omega का square है तो जो भी centripetal force है must be equal to mr omega square क्यों? क्योंकि मेरे को question में क्या निकाल ला है omega, हलागि में mv square by r क्योंकि मेरे को omega निकाल ला है तो पॉइंट क्लियर है या तक क्योंड़ इसमे ठीक, तो एक काम करते है पहले है डिसाइड करते है कि इसमें centripetal force इसको मिल के से रही है तो इस question के अंदर कुछ ऐसे ये question given है कि ये दो चार्चिस है ये दो चार्चिस हैं, एक capital Q और एक capital Q, ऐसे तीसरा charge minus Q कैसे घूम रहे है इना circle, इस तरीके से circle में घूम रहे है इसका radius इसका जो radius है वो कितना given है r ये distance आपको question में given है d और ये भी कितना given है d clear है यहां तक अब minus Q को force कौन लगाएगा इसके surrounding charges surrounding में कौन है एक capital Q और एक capital Q दो charges कितनी लगाएगा ये capital Q minus Q को अपनी तरफ क्या करेगा attract उसी तरीके से ये capital Q भी इस minus Q को अपनी तरफ क्या करेगा attract good out इसमें ये point clear है यह तक ठीक तो कितनी force ये attract करेगा निकाल लेते हैं तो अगर ये angle थीट है तो ये force अगर F है तो इस F का magnitude तो हम निकाली सकते हैं 1 by 4 pi epsilon naught magnitude में Q into Q divided by अगर ये D है ये R है तो ये क्या हुआ under root of D square plus R square तो under root of D square plus R square का whole square तो क्या ये point clear है online बालों को clear है ये तो इसमें ये term आगई आपके पास ठीक है अब उसी तरीके से ये same force यहाँ भी act करेगी राइट एक काम करते हैं इसमे इसके अंदर जैसे suppose ये माल लेते हैं ये आपका x-axis है कुछ इस तरीके से इसके लाइन के पैरदूल बना रहा हूँ बसमे है such that अगर ये थीट है तो ये angle भी क्या होगा थीटा तो ऐसी अगर ये थीट है by symmetry तो ये भी क्या होगा थीटा clear है याँ थीटा जीटा clear है और last ये force F है तो थीटा के साथ वाला component क्या बनेगा F cos थीटा और नीचे क्या बनेगा F sin थीटा उसी तरीके से इस F का component F cos थीटा और नीचे की तरफ F sin थीटा ये component of force इस component को क्या कर गया cancel तो net force towards center कितनी है 2F sin थीटा और center की तरफ जो force है जो act कर गया किसी भी particle को उसको क्या बोलते है centripetal force clear है तो इसमें centripetal force कितनी है 2F sin थीटा cos cos component आपस में क्या कर गये cancel तो equation क्या बनेगी equation बनेगी 2F sin थीटा must be equal to MR omega का square क्या ये rule clear है यहां तक समय आ रहे है यहां तक तो ये equations से आपका answer आएगा values put कर लेते हैं अब इसमें values put करते हैं ठीक है ये देखो तो exactly मैंने ये ही किया इसमें 2F sin थीटा is equal to MR omega का square F की value जो मैंने आपको कहीं वो put करने sin थीटा की value क्या होगी इस हाइट ये हाइट कितने हैं आर और इस हाइपोर्णी उसकितने हैं अंडरूट आप आर स्कूर प्लस दी स्कूर तो ये sin थीटा पुट कर दिया MR omega का square इसमें वेल्यूस आपको अलमुस्ट सारी गिवन होंगी चार्ज पता है D पता है, R पता है, D पता है, D पता है मास पता है, ओमेगा नहीं पता तो यहांसे ओमेगा can be calculated चेक करना पड़ेगा, मैंने चेक नहीं किया बड़ आपको method क्लियर है कि कैसे इसे solve करने बोलू मैंने किया नहीं है, मैंने सीधा लिखा हुए है कितना आ रहे है answers का? 400 आ रहे है अंसर आप एक बार चेक कर लेना वैसे मुझे पता नहीं answer आ रहे है नहीं आ रहे है एक बार चेक करना sin theta में यह height कितनी है r और यह यह right angle triangle ऐसे लेना पड़ेगा right angle triangle यह लेना है यह यह और यह तो यह कितना है r और यह कितना है under root of d square plus तो sin theta क्या होगा r divided by this यह put किया है तो 2 to force की जगा यह पूरी force sin theta की जगा sin theta ऐसे ठीक तो चलो यह concept है तो आपको यह point समझ में आता है कि कैसे करना है इसके अलावाद जितने भी इसमें questions है मेरे खाल से point charges के उपर ही है सारी sheet ही मेरे खाल से point charge के उपर ही है तो अलग लग तरीके से question को पूछा गया इसमें question number 3 में क्या इसमें लिखा हुआ था unit charge check लिखा हुआ है तो किते लोगों को doubt है इसमें unit charge यह निकल गया question doubt इसमें no sir ठीक है okay सही है ठीक है direction ने बतानी थी इसमें question number 4 में doubt 4 भी clear है yes sir doubt है अचा ठीक देखो 4th question क्या है 4th question है 3 charges are placed at the vertices of an equilateral triangle of side A as shown तो इसके अंदर आपको क्या given है 3 charges है पहला जो charge है वो capital Q यहां पे है यहां पे है and यहां पे है 3 charge equilateral triangle है right force experience by charge particle at vertex A इसके उपर force in direction BC यह BC है यानि की x-axis को कह रहे A particle के उपर force along x-axis direction normal to BC normal to BC I am sorry normal to BC okay normal to BC normal to BC is क्या होगी यह question में निकालना है okay उसने यह पूछा कि इसके उपर charge पे force किस ने लगाई Q & Q ने लगाई net force लगाई होगी पर मेरे को net force चाहिए नहीं मेरे को force किस पे चाहिए मेरे को इस पे force चाहिए और along क्या चाहिए y-axis चाहिए क्यों perpendicular to BC तो perpendicular to BC y-axis में force क्या होगी यह बताओ एक काम करो force होगी क्या पहले इसको एक बार चेक करते हैं देखो सबसे पहली चीज इसमें एक charge minus q यह रहा एक charge plus q यह रहा given है एक charge plus q यह रहा यह भी given है clear है सबसे पहला rule इस plus ने इस plus charge को क्या किया अपने से दूर repel किया क्या यह point clear है capital q ने capital q को repel किया क्या point clear है minus q ने capital q को अपनी तरफ attract किया यह point भी clear है तो एक फोर्स इसके उपर अगर net force पूछी जाए तो कौन लगाएगा एक ये लगाएगा और ये लगाएगा तो इसने इसको रिपेल किया और इसने इसे अट्रैक्ट किया Rule number one clear आपको जो force निकालनी है वो य-axis में निकालनी है एक काम करो वैस्तो हम इसको इसको पैलोग्राम से net force निकाल सकते हैं पर उसे net force पूछी नहीं उसमें force पूछी आलों y-axis तो एक काम करो अगर ये angle थीट है तो उस case में ये angle भी कितना है थीट है और अगर ये angle थीट है by symmetry तो ये angle corresponding से क्या हो जाएगा थीटा ठीक है ये alternate से थीटा ये corresponding से थीटा तो इस force के दो component होगे एक थीटा के 7 component जिसकी value क्या होगी f cos थीटा और एक perpendicular component जिसकी value क्या होगी f sin थीटा similarly इस f के भी दो component होगे थीटा के 7 component क्या होगा f cos थीटा और perpendicular क्या होगा f sin theta, क्या है point clear है अब मुझे जिर्फ एक शीज बताओ कि इस question के अंदर x-axis के along net force क्या होगी, इन दोनों को क्या करदे, add add करेंगे net force आएगी y-axis में net force क्या होगी अब y-axis में perpendicular to bc, ये vector इसे क्या कर गया, cancel तो net force y-axis में क्या होगी 0, तो answer क्या आएगा 0, हलांकि net force 0 नहीं है y-axis की force 0 है कोई doubt इसमे point clear है आँ तक अगर x-axis तो फिर 2f cost heat answer है y-axis में 0 है और x-axis में 2f cost heat है, net force में 2f cost heat है कोई doubt इसमे clear है आँ तक next everything you ये बहुत आती है तो इस टाइब की problem important problems Katie जिसमें की साथ कोई mask लगा होगा और तो अशे नहीं प्रुशल iset को सब्से पहली चीज अगर आपको plus we forse तो उसके अंथर हम क्या करते थे उसमें हम यह करते थे, कि जैसे, suppose करो, आपके पास ठीक, let us suppose आपके पास कोई भी एक string है, ठीक, जैसे यह string है, ठीक है, और माल लो यह string कुछ इस तरीके से है, जैसे यह wall है, माल लो यह दिवार है, ठीक है, तो यह wall है, और एक string है, और such that, मैंने इसे, यह mass M है, तो इसका weight क्या होगा vertically, downwards, मैंने इसे पकड़ा हुआ है, इस तरीके से, by applying a force of 10 newton question में गवन है, पकड़ा हुआ है, और यह equilibrium में है, और यह equilibrium में है, making an angle of क्या, theta with vertical, तो हम question में ऐसे करते थे, किसके अंदर, components draw करते थे, किसके tension के, हम यह मानते थे, कि इस string में क्या है, tension, tension किसमें होती है, पेर्स में होती है, तो theta, इसमें t tension है, तो by vertically opposite angle, यह भी क्या हो जाएगा, theta, यह भी clear है आतक, तो इस tension के दो components लिया करते थे, t cos theta, और एक लिया करते थे, t sin theta, और यह mass अगर equilibrium में है, तो t cos theta किसको equate किया करते थे, mg, और t sin theta किसको equate करता था, 10 को, यानि कि horizontal की forces को भी net force 0, vertical में भी net force 0, तो वो करने के लिए, उपर की force is equal to नीचे की force, left की force is equal to right की force, तो क्या है point clear है, यह same rule, charges के अंदर भी लगाया जाता है, कैसे लगाया जाता है, यह देखो, question है, q and q दो charges है, q and q दो charges है, 10 micro coulum का charge है, threads है, यह threads है, दो charges है, यह दो charges, इस इन दोs threads के नीचे लटके हुए है, लटका हुए है, similar charge है, तो obviously यह दो है नी, कठे रहेंगे नी, तो q and q को दोसे को क्या करेगा, रिपल, तो रिपल करता है, और इस situation ऐसी हो जाती है, कि अंगल क्या बनता है, यह पर वर्टिकल के साथ, 60, और system एकुलिब्र में आता है, रेस्ट पे आ जाता है, और आपको क्या निकालने, tension in this thread निकालने, क्या होगी? तो इसमें tension निकालने, थ्रेट में क्या होगी? अब सिस्ट्रम किसमें? इकुलिब्रम में, एकुलिब्रिम के अंदर net force क्या होती है, किसी भी पारिकल पे zero, net force के लिए क्या दॉक करनी पड़े के इसके ऊपर force, 30, string में क्या जाएगी tension, क्योंकि string क्या हो जाएगी tight, तो string में आ गई tension, tension के दो components, 30 30, तो T के पहला component क्या होगा T, cos 60 A क्या होगा T, sin 30, T cos 30 T sin 30 clear है यहां तक, weight कितना है mg, और इस Q charge में, इस Q charge को क्या किया repel, तो किस से repel किया, electrostatic force of repulsion, तो यह वो force है, repulsion की अब यह क्योंकि point charge है, यह point charge है, इन में distance क्या है, वो लेना पड़ेगा वो कैसे आएगा, आपको तो यह 1 meter given है, यह 30 degree given है, काम करो, यह right angle triangle लो, इस right angle triangle में sin of 30 क्या होगा, x divided by 1 sin of 30 is equal to 2x divided by 1, तो x क्या हैगा, sin of 30 अजर यह x है, तो यह भी कितने है, x तो दो charges में total distance कितने है, r, r क्या होगा 2x, तो r की value can be calculated, तो r की value यहाँ पर क्या होगी, 2 into sin of 30 तो क्या है, पॉइंट क्लिर है, आतक तो 2 into sin of 30, आपके पास क्या हैगी force हैगी, कोई doubt इसमें point समय में आ रहा है आतक अब इस case में अब इस case में क्योंकि यह equilibrium में given है, दोनों particle equilibrium में है, तो कोई भी एक particle लोग, t cos 30 किसके equal है, mg पहली equation and t sin 30 किसके equal है, electrostatic force of repulsion, जो क्या होगी, 1 by 4 pi epsilon not q into q by r का square और r हम निकाल चुके है, इसमें 2 into sin of 30 तो point clear है यहां तक तो इसके अंदर आप यह equation लिखें इनने divide कर लें, या जो भी निकाल लाए इसमें divide कर लें, divide कर लें तो इसमें इनने solve करें और t की value can be calculated तो कैसे करेंगे आप खुद देखना एक बार equations बनानी आ रही है, सबको कैसी equation बनी, तो string की जब भी problem आईगी paper में, तो tension लेनी है, और tension की 2 components लेने है, clear है यहां तक points हो को सुम्हा रहा है कि कैसे करना इसमें अप्राश। करें जदेखी ऑल्लै्ट कीरें यहां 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 ड्लै स्ट्राश प्लाश झाल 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 6th question कितने लोगों इसमें doubt है questions आते हैं से मैं बता रहा हूं आपको तो इस question में इकुल चार्ज इस capital Q, capital Q, capital Q-A length , magnitude of force on charge भी तो इसके उपर net force निकालनी है तो क्या रूल है इसमें? यह है कि इस यह जो capital Q है इस capital Q को क्या करेगा repel यह capital Q capital Q को क्या करेगा repel यह capital Q भी इस capital Q को क्या करेगा repel तो जब इसकी बारी आएगी तो force क्या होगी 1 by 4 by epsilon not qq by a square जब इसकी और इसकी बात होगी तो 1 by 4 by epsilon not qq by a square लेकिन जब इसकी बात होगी तो 1 by 4 by epsilon of q, q by root 2a का square क्योंकि डागनल की लेंद रूट 2a होती है, ठीक है आतक, तो डागनल की जो लेंद रूट 2a है, क्लियर है, तो तीन फोर्सी आ गई, नेट फोर्स क्या होगी, ये दो वेक्टर आपस में 90 डिगरी पे हैं, तो रिजल्टेंट इस तरफ ही जाएगा, तो वो जो रिजल्टेंट आएगा वो एफ 3 की डाइक्शन में, तो नेट फोर्स क्या होगी, जो भी रिजल्टेंट इस प्लस F3, तो मेरे कहाँ से ये पॉइंट क्लियर है, तो ये मैंने रॉट किया, रिजल्टेंट अंडरूट अफ 1 स्क्वार प्लस F2 स्क्वार आएग जो होता है , ये मैंने सबल्स खुछ 29 ऑर कारूंतब इसमुड क्यास् gust अप्लसम करोखी정 है, ये मैं आपको क्रोखंग के का अगा मैं एक क्या करूंतब अज seller रेज कोैंते कि ये स出ताया है, जो आप करते हो रिजल्टे सामने स्टेप्स से छो पिर दो सब्स्टेप करते हो यह चार्ज भी कम रहता है यह question देखा आपने 7th किते लोग आ गया कितों का नहीं आया देखो इस question में आपको ना 4 charges given 4 charges given minus q, minus q, minus q, minus q and small q center पे है and वो क्या कह रहा है if this system is in equilibrium then value of small q will be equal to what तो आपको question में कुछ इस तरीके से यह given है देखो आपको question में कुछ ऐसा given है यह देखो ठीक, such that यह कितना charge है, minus? छोटा q, बड़ा q बड़ा q बड़ा q, minus q, minus q, minus q and minus q और यह कितना है? small q तो आपको तो क्वेस्टन यह है कि यह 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 रेंजमेंट गिपन है और system is in equilibrium अब system कहीपार तो गिवन होता है यह चार्जए इक्लिबरियम में यह चार्जए उक्लिबरियम में तो इस्ट्रम एक्लिबरियम में है equilibrium का मतलम net force क्या है कि इसके उपर जीरो तो वो minus q इस minus q को अपने से दूर क्या करेगी repel क्या step clear है और कितनी force से करेगी 1 by 4 pi epsilon not magnitude only please q into q divided by a square clear है आतर माल लो इस force का नाम है f1 ठीक है उसी तरीके से ये minus q भी इस minus q को क्या करेगा उपर की तरफ repel माल लो ये force है f2 जिसका magnitude सेम ही रहेगा 1 by 4 pi epsilon not q into q divided by a square right और ये minus q इस minus q को देखो कोई कहेगा ये minus q इस इस पर पूछ कोन रहे है मैं तो equilibrium किसका बना रहा हूं उसका तो सारे वेक्टर किस पर उस पर तो अब ये दो charges भी से repel ये attract करेंगे तो minus q इस minus q को क्या करेगा repel f3 1 by 4 pi epsilon not q q by root 2 a का whole square और last ये plus q इस minus q को क्या करेगा attract f4 1 by 4 pi epsilon not q into magnitude divided by a by root 2 का whole square क्योंकि diagonal का है a by root 2 जो half diagonal होता है वो a by root 2 होता है full diagonal root 2 होता है तो point clear है यहां तक कुल मिला के कितनी forces है 4 तीन तो ये रही चौथी ये रही नेट फोर्स का है 0 तो इक काम करते है ये दोनों आपस में 90 डिगरी पे हैं कौन-कौन f1 and f2 तो f1 f2 का resultant कहां पर आएगा इस तरफ आएगा f1 square plus f 2 square और f3 भी exactly इसी तरफ है तो net resultant f1 f2 का इस तरफ f3 भी इस तरफ और एक force इनके opposite है और वो क्या है f4 जोना f4 इदर है इन दोनों का resultant इदर है f3 भी इदर है और अगर आप चाहते हो कि net force क्या हो जाए 0 तो f4 must be equal to f3 f3 plus under root of f1 square plus f 2 square तो point clear है यहां तक तो इन्हें equate करेंगे f1, f2, f3, f4 की values को put करेंगे फिर अपना math सदाएंगे और फिर आपसर निकालेंगे पर method समझ में आ रहा है ठीक है तो इसको मैंने किया भी हुआ है वैसे अगर आपने यहां से नहीं देखना तो यहां से देख सकते हो यह लो यह रहा यह रहा यह रहा तो मैंने f3 लिया f1, f2 लिया इसने double dash लिया कोई फरक नहीं है तो सारी values को यहां पर put किया गया जैसे f dash है यह f है तो इन दोनों का resultant under root of f square plus f square जो f dash के साथ है और किसको equate करेगा f double dash सारी values को मैंने खुद पुट किया है मैंने खुद सौल किया और मेरा तो answer आ गया I hope आप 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 यहां जाएगा answer calculation आपको करने पड़ेगे उसका तो क्या ही कर सकते है method clear है method wise कोई doubt इसमें सब्सक्राइब आ रहा है यहां तक online वालों को clear है yes sir yes sir yes sir okay ठीक यह question हमने कर लिया okay इस question की बात करते हैं यह question हर बुक में आपको मिली जाएगा बिलून वाला question मिली जाता है इसे ना कुस्टेंडर सी प्रॉब्लम्स है आएं आएं मुझे पता नहीं हर किताब में जो प्रिंटे होती है करवादो तो बच्छा कहता है यार क्या यार कैसा question है ना करवाओ तो डूट की फों में आयता है सर यह question था कर लो क्या फ़रक है यार भुक तो सारी कबर करनी है वाई लाई क्या फरक है यह भी कर लेते हैं यह बलून के question प्लस वन के अंदर भी कभी या जाते हैं हीलियम बलून हीलियम की क्या हलकी कैसा है मार्किट में जाओ हीलियम बलून का बगाराल उड़ता जाता है कैसे उड़ता है भई अब थ्रस से एक्ट्वल में क्या होता है बिलकुल भी प्रिंसिपल जो बॉल का प्रिंसिपल है एक प्लस्टिक की बॉल को किसी भी स्ट्विंग पूल के निचे ले जाओ उसको छोड़ दो उपर ही जाती जाएगी ठीक है क्यों क्योंकि पानी क्या लगाएगा उसके अप अब थ्रस्ट वेट कम है अब थ्रस्ट जाद है वो ऊपर उड़ती जाएगी उपर जाती जाएगी हलगी का okay अब थरस्ट तो थालगाएगी अब थ्रस्ट ऑपहर्यूप तो अप्थरस्ट जादा हो जाएगा, वेट उसका कम होगा, तो गुबारा कहा जाएगा, उपर जाएगा, तो यही प्रिंसिपल है, तो हीलियम गैस जहां पर आ जाएगी, बैलून उपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, तो बाई डिफॉल्ट इसमें गिवन नहीं होता, कि अप्थरस्ट लो, लोग कुछते हैं कि एर का अप्थरस्ट पानी का तो सुना तो एर का कहां से आ गया, हीलियम बैलून के कोश्चन में, अप्थरस्ट ही बैलून को ऊपर लेके जाता है, ठीक यहां तक क्लियर है, तो यह बैलून ऊपर जा रहा था, आगे देखो, अब इसमें एक मास को नीचे बांदिया, बैलून के नीचे मास बांदिया, और यह भी फ्लोट कर रहा है, ना तो नीचे गिर रहा है, ना ऊपर उड़ रहा है, तो यहाने की पूरा सिस्टम किसमें है, इन, एकुलिब्रियम है, आपने चीज में उट की, बूरा चैप्टर ही कि किया था, SHM, और उसी में देखो क्या खतरना कसी एक्वेशन बनी स्टार्ट हो गई थी, शुकर है, मूव नहीं कर रहा है, अपर ठीक चल रहा है, रेस्ट भी पड़े है, एकुलिब्रियम से है, तो मूव करने में ज़्यादा प्रॉब्लम है, मूव करने में कानिमेटिक् एकुलिब्रियम है, और एकुलिब्रियम में यह मुझे समझ में आ गया इकुलिब्रियम करने के बाद, कि पता नहीं क्या डागरम दोगरम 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 द अब यह शुरुई हुआ था, फर्स लेक्ट्र में यह कूलम लॉग है, उसके बाद तो कूलम लॉग उस ही नहीं हुआ, ऐसी चल रहा है, यह तो फोर्स की प्रैक्टिस जाधा हो रही है, ऐसी हो रहा है ना, मेरो वह ऐसा लग था, ऐसा ही हो रहा है, तो एलेक्रिक फील्ड क जब चैप्टर करेंगे, फ्लक्स करेंगे, फिर यह सा चेंज हो जाएगा, और फिर प्योर प्लस टू की उपर काम चलेगा, उसमें इतना मुश्किल नहीं है, वो इंट्रस्टिंग हो, इसकी कैल्कुलेशन जाधा नहीं है, इसकी कैल्कुलेशन वेक्टर बाई जाधा है, उनकी जाधा नहीं है, उनका कॉंसेट बढ़ा है और कैल्कुलीशन छोटी है, देखो, इसमें दो बैलून्स है, मास है, एकुलिब्रियम है, और फोर्स क्या-क्या इसमें अक्ट करेंगी, पहली फोर्स, पहली फोर्स जो इसमें अक्ट करेंगी, वो क्या है, जहां धागा, string आएगी, टेडी वो भी, टेडी ऐसी, उसमें क्या जाएगी, tension, TNT, तो tension, अभी हमने पिछले question किये भी, string दिवार से टांग दी, string टेडी हो गई, जब टेडी होती है, tight हो जाएगी, तो इसमें क्या जाएगी, वैसे मास्क लगा हुआ, tight होगी, तो क्या repulsion, और ये q charge, इस q को क्या करेगा, repel, electrostatic force of repulsion, तो fe, fe clear है, electrostatic force of repulsion, u, u clear है, t, t clear है, और mg clear है, forces clear है यहां तक, ठीक, अब लगानी कैसे है, इसको देख लेते है, लगाने के लिए ये tension है, अगर मैं इसका free body diagram की बात करूँ, तो इसके free body diagram में यू, और ये t, ये t, ये t इस पे कौन कौन सी forces अट कर रही है, इस पे एक force अट कर रही है, यू, एक क्या अट कर रही है, t, एक क्या अट कर रहा है, fc, ये तीन forces है, तो इस t के component दो कर लो, ये थीट है, तो ये भी थीट है, alternate angle से, t का पहला component क्या होगा, t, cos theta, और ये क्या होगा, t, sin theta, और अगर य E is equal to T sin theta and U is equal to T cos theta. So, point सम्झ में आ रहे हैं, अगर ये पहलू न एकिलिब्रम में है, तो इसकी upward force is equal to downward force, left की force is equal to right की force. आएगा, आएगा, जब आप ये लगाएंगे, अगली आइन तो सुनो, आपका आंसर नहीं आएगा. ठीक, मतलब ये मैं गलत लेकिन ये नहीं की गलत बोल रहा हूं, ये तो लगेंगे equations, पर फिर भी आंसर नहीं आएगा, इसको objective पोजिए नहीं है, वो वेट के साथ आंसर दे रहा है, और मैंने इसमे अभी तक वेट को चंसेडर किया नहीं है, अब मैं एक और equation नहीं हूंगा, जमें वेट आजाएगा, पॉइंट क्लियर है आँ तक, तो करें स्टार्ट, तो इसके अंदर, देखो, हाँ, तो एक equation मैंने क्या बताई, मैंने आपको एक equation मनाई, F e, F e, T sin theta, U, T cos theta, अब एक और equation मनाते हैं, यह पूरा system equilibrium में है, अभ्यान सही है important है, आपने एक balloon का free body diagram तो use कर लिया, कोई दिक्कत नहीं, एक complete diagram के अगर देखें, complete diagram को देखें, तो आप इसको दो मिनिट भूल जाओ, कुछ नहीं हैं, इस पे majorly तीन forces, चार forces एड़ करती हैं रादर, पहली U, Mg अगर अगर कॉंपनेट को दो मिनिट छोड़ दें, तो majorly तो कौन कौनसी forces एड़ कर रही हैं, U, T, Mg और electrostatic force, पूरा system भी equilibrium में, दोनों balloons और मास सब equilibrium में, रेस्ट में हैं, तो अगर रेस्ट पे हैं, तो total upward force, बोलो पूरे system के कितनी है, यू प्लस यू, 2U, total force upward बोलो, 2U, total downward force बोलो कितनी, Mg, और, और कुछ भी नहीं, आप कोगे T so cos theta, तो T cos theta कैसे, इसके component रोई नहीं किये, इसमें एक का component, अगर इसका रोगे तो T cos theta, T cos theta आपस में, तो T and T तो ऐसी equal and opposite forces है, जब add a whole काम करेंगी, तो T and T आपस में क्या तर जाएंगी, cancel, तो total upward force कितनी है 2U, total downward force कितनी है सिरफ Mg, right की total force कितनी है Fc, left की total force कितनी है Fc, तो equilibrium में तो पहली बना हुआ X-axis में है, तो उपर की force कितनी है 2U, नीचे की force कितनी है Mg, तो एक और equation त्यार हो गई, तो आप कहलते वेट कहां से लाओ गए, ये जब पिछली equation थी, जिसमें U को इसके equal किया था, उसमें U replace होगा किसके साथ, Mg by 2 के साथ, अब answer आपका Mg की form में आएगा, ये देखो, ये ही किया हुगा इसमें exactly, एक equation completely होगी है इसमें, 2U is equal to Mg, एक equation तो पूई complete, तो एक equation यह रही, एक free body diagram से equation लिए है, अब मैं diagram साथ साथ दिखा दूने से confusion होगी है, ओके, ये देखो, इसमें देखो, तो अगर मैं diagram की साथ काम करूँ, तो 2U is equal to Mg, फर्स्ट equation, दूसरी, U is equal to T cos theta, U is equal to T cos theta, दूसरी equation, तो इस U को put कर दो यहाँ पर, उपर T cos theta, तो क्या बनेगा, 2 into T cos theta is equal to Mg, ये लो, एक और equation, free body diagram से, Fc किसके equal है, T sin theta, तो Fc is equal to T sin theta, और Fc is equal to T sin theta में, ये next equation, एक ये equation, एक ये equation, इन दोनों को divide कर लो, तो this equation, तो T से T क्या हो जाएगा, तो ये मैंने आपर इसे डिवाइड कर लिया, देखो, ये रखो, मैंने डिवाइड कर लिया, मैंने गल्दी कि, इसमें ना 2 रह गया, मुझसे कहीं, मेरी काल्कुलेशन गल्दी हैं इसमे, जब मैं डिवाइड कर ला था, इसमें 3 और 4, इसमें 2 रहा है, इसमें 2 नी रहा है, इसमें 2 नी रहा है, तो this by this करेंगे, तो 2 चलेगा, मैं यापर 2 मिस कर गया, तो यहाँ पर कर लिक्शन आपर, कहीं पर 2 आएगा, यहाँ पर, तो आपके अंसर में 2 आएगा, तो option में 2 की फोर में आँसर गेबन होगा, मेरा 2 की फोर में हारा, मैं 2 को मिस कर गया, पर आपको सुम्हीं अगया है यहाँ तख, डिवाइड किया, 10 थीटा आगया, 10 थीटा को K लिख सकते है, तो k लिखेंगे तो tan theta आएगा q एक तरफ बाकी term एक तरफ क्योंकि आपको question में q निकालना है तो q की value can be calculated आपकी option में 2 भी आ रहा होगा क्योंकि मैंने 2 में स्किया तो यहां पर 2 की form में answer है आपको equations clear है कैसे equilibrium की question मेंना ही t cos theta t and t equal and opposite pair में है जब complete diagram लिया जा रहा है तो t and t cancel कर जाएंगी complete diagram में पूरे में t and t cancel pair में free body diagram में cancel नहीं करेगी जब whole diagram होगा तो t and t equal and opposite pair में cancel करेगी इसलिए तो point clear है यहां तक ठीक है तो यह अहर book में given नहीं होता है question online वालों हो clear है yes तो अहर प्रूप प्रूप तो प्रूप इने सामल्टेन स्वाल करके देख लो ना बलो गजिस के सामल्टे स्वाल हाओ बिना अप्तस के मुझे पता नहीं कैसा है पर गुपारा उडे कैसी वेख अपवर्ड नंवर्ड पर आउन्वर्ड पर्समें डाउन्वर्ड पर्ता अपदर कैसा है पता है नहीं तो ऐसी लगया होगा कुछ चांस ठीक है? बोलो हमें कैसे पता तीन बार कर लो जो जाके तीन बार चौती बार लोगों को बता होगा डिवाइड करना है प्रैक्टिस प्रैक्टिस है जिसने प्रैक्टिस कर रखी है आप बुक्स जब सॉल करते हो ना ठीक्ष कर दो करना ना बता है तीने निया बहुत है अगर यह उच्ण कुछ को भी क्वचे मैं जो थो अगला बुच्ण चांज जाएगा तो प्रैक्टिस है, आज आज आपको पता लग जा आदा हना कि जब दो two fantastic question है कॉस में पने काश के टैन में जैसे मरजी कर लो मैक्स आपका है। जैसे मरजी कर लो सबसे सान डिवाइड करना ही होता है। टैंशन कट जाती है। इसलिए यह सान कॉस्चन है कितने लोगों को इसका आंसर मिल गया। कितनों डाउट है। मैथमाटिकली करना चाहिए। मुझे बता नहीं आपने इसको कैसी किया एक बार एक बार डिसकस करते हैं असे। देखो ते रध्याना के। देखो इस question में आपको ना दो strings गिवन है। दो strings जी साथ दो masses गिवन है। इनके ओपर चार्ज किवन है। यह strings ऐसी सीथी थी पर क्योंकि इनके पास चार्ज था, रिपल्शन वी टेड़ी हो गई, और टेड़ी हो गई, किस में आगी इन, इकली पर हम उनने कौन सा आया है, क्वेशन देना है कि उड़ती जा रही है, इकली पर हम टिक गई यहां पर, कितने अंगल पर, थीटा 1, थीटा 2, क्लियर है, अ एकी लेंट एलवन है, एकी एलटू है, मास M1, M2, चार्ज Q1, Q2, तो वो यह कह रहे है कि अगर मैं चाहता हूँ, कि इनके बीच में यह एंगल बराबर हो, थीटा 1, थीटा 2 बराबर हो, तो बताओ कौन सा आपशन इसमें से सही मैच करेगा, कि चार्ज भी इन दोनों के एकोल हो, चार्ज इन दोनों के एकोल हो, तो एंगल बराबर आएगा, या फिर मास बराबर हो, तो एंगल बराबर आएगा, लेंथ बराबर हो, तो एंगल बराबर हो, तो एंगल बराबर हो, या रेशो बराबर हो, या रेशो बराबर हो, या अपको बता नहें, मेर को कन् पर चार्ज बरापर करके होगा क्या Q1 ने Q2 को एफ फोर्स लगाई तो Q2 ने Q1 के ओपर एफ फोर्स लगाई F की वेल्यू विल रिमेन सेम तुम अनिकोल होगे तो भी फोर्स सेम है चार्ज इकोल करके भी क्या करूंगा लेंथ उपर नीचे कर दूँ एक छोटा कर दूँ बड़ा कर दूँ ने इस समझ में नहीं आ रहा तो फिर मुझे एक बात सिखाई गई कि भी स्ट्रिंग के जब भी प्रॉप्ल माईगी स्ट्रिंग टेडी होगी ना तो इसमें टेंशन ड्रॉ कर लेना एंगल ले लेना टी कॉस थीटा टी साइन थीटा तो रेना आंसर आ जाएगा तो मैंने कुछ भी नहीं किया मैंने यही किया तो मैंने इसमें एक मैंने इसमें क्या किया इसको थोड़ा सा अगर इस तरीके से बड़ा करें तो टेंशन ड्रॉग की as usual string में टेंशन टी है यह step clear है फिर मुझे यह पता है यह बड़ा चार्ज इसे क्या करेंगा रिपल, electrostatic force of repulsion और रेस्ट पितवाई जाना इसने तो रेस्ट पे आने का मतलब T कॉस थीटा किसको बैलेंस करेंगा M1 जी और T साइन थीटा किसे बैलेंस करेंगा F1 अब तो याद हो गया होगा T कॉस थीटा, T साइन थीटा, left, left, right, right बात कदम ठीक हो गया था तो मैंने भी exactly यही किया ये लो T कॉस थीटा is equal to Mg and T साइन थीटा is equal to Fc तो यह step clear है equation number 1 and 2 राइट अगर हम इने divide कर दे equation number 2 and 1 को तो आपके पास ये equation आगी ये step clear है रादर मुझे यहाँ पर यहाँ पर लिखना चाहिए M1 क्योंकि ये particle number M1 की बात हो रही है clear है यहाँ तक ये equation आगई अगर मैं ये ही equation second particle के लिए भी बना हूँ तो equation क्या बनेगी tan of theta 2 is equal to electrostatic force तो same ही रहेगी divided by M2 G तो ये पहली equation है ये दूसरी equation है अगर मैं चाहता हूँ कि theta 1, theta 2 के equal हो जाए ये तो पहली बराबर है G पहली बराबर है तो फिर किसको बराबर होना पड़ेगा M1 is equal to M2 को doubt इसमें तो M1, M2 के equal होगा तो अपने अप अप अंगल क्या होजएगे equal to answer क्या माक करेंगे M1 is equal to M2 क्यों ही चार्ज बराबर होगा क्यों ही क्या चार्ज बराबर होगा तो नहों में चाहाँ चाहँ पहली चेंज है Q1, Q2 ये देखो कैसे चेंज होगी फोर्स इस Q2 ने इसके उपर electrostatic force लगाई F2 तो इसने भी इसके उपर लगाई F2 F2, F2 equal and opposite F1, F2 थोड़ना लगेगी F2, F2 लगेगी Q1, Q2 by R square length वैसे मेरे को कभी-कभी लगता है length होना चाहिए पता लगे एक तो 10 meter ले ली एक दो meter ले ली तो इसके बराबर कैसे होएंगे मेरे को ऐसा पर उसने क्योंकि कहा कि उनका horizontal level same है तो लेंथ मेरे की बहुता बादा variation lean ही उसने इसका मतलब horizontal force एक ही line में है F2 की value एक line में इसलिए जोड़ दिया वैसे अगर बहुत अनिक्वल होगे तो बात बनेगी नहीं point clear है आतक toline में क्लियर है कैसे माग करना इसमे yes sir ठीक yes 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 sir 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 okay question number 11 कितने लोगों को इसमें डाउट है यह आपको हर किताब में मिलना ही वाला है डाउट है देखो इस question को कितने लोगों को गया है हो भी गया अच्छा ठीक है सारा पॉइंट चार्जिव पे चल रहा है बैसे आपको इस चीज बता दूँ कि लेक्ट्रोस्टाटिक फोर्स पे मैंने जादा टाइम लगाया है जबकि लेक्ट्रोस्टाटिक फोर्स चोटा चैप्टर है और अभी तो प्लस्टो पो कि अभी चल यहां चुरू हो अभी चार्टोस्टीक फोर्स यतना टाइम लगाया जाएगा आपको प्लस्टो सेम क्या कोपी पेस्ट है सेम इतना सेम है तो बिलकुल सेम तु सेम का मदब दो चार प्रसेंट ही चेंज है तो बी चैप्टर आटमेटिकली त्यार हो गया आपका तो जो एक्सरसाइज जो एफट यहां लग रहे है उतना ही कम एफट बी चैप्टर में लगेगा तो इसलिए हम एफट लगाएंगे अपने अप्तियार हो जाएगा बी की प्राटिस करेंगे फिर C करेंगे A, B, C और D इस चार चैप्टर है बस यह चार पान चैप्टर जो इनिशल है यह अगर आपने ठीक ना कर लिए प्र आपका प्लस टो कोई बीट नि कर यह फिर एगदम सही चलेगा तो इसलिए मैं बोलता हूं कि इसके ओपनिंग प्लस टो की बहुत इंप्लस न की तरह नहीं है काल्कुलिस कम ऐया कोई बात नहीं है बडेक्टर कम आया चलो कोई बात थिंख शेक्टिल आ तो भी कोई कम बात कोई शार मीनी की फ्रिक्स न हुए तो भी ज़्ग फरक निपढ़ एक्रद अर में प्लस न का की लाकिन यह हैसा नहीं भाल्यू बहुट जादा इंपॉटें है काफी इजी है बहुत स्मूथ है केमिस्ट्री बेस्ट है आटम न्यूक्लियर्स रेडियो अक्टिविटी उसमें एफट कम है क्योंकि आप लोगों को अल्रडी केमिस्ट्री अती होगी तो इतना फरक नहीं पड़ेगा पर यह एलेक्ट्रोसाइट सो बहुत में है इसको ब बहुत है तो आपको अन्दर इडिक्कत हो सकती है मेरे को ऐसा लगता है क्योंकि प्लस्ट तो चल भी नहीं रही ना वैक्टर तो चल रहे है अब जैसे एक प्लस्वन के अंदर कॉंसेट यूज होता है मैं पले बता दू फिर प्रॉबलम तो दो मिनिट की है प्लस्वन में यह कॉंसेट यूज होता है कि अगर मान लो कोई भी बॉड़ी है और वो सर्कल है या एक प्लेन सर्फिस है अगर बॉड़ी यहां पर पड़ी हुई है तो इसका जो नॉर्मल रेक्शन है नॉर्मल रेक्शन इस पर्पेंडिगलर टु दी सर्फिस राइट अगर कोई बॉ अगर कोई बॉड़ी यहां पर पड़ी हुई है पर पेंडिगलर टु दी सर्फिस यहां पर पड़ी हुई है पर पेंडिगलर टु दी सर्फिस आपको मालूम है सर्कल के अंदर जहां मरजी बॉड़ी पड़ी हो या स्फेर के अंदर तो पास कहां से करेगा नॉर्मल रेक तो इस question के अंदर क्या गिवन है कि दो चार्जेस है यह दो बॉल्स है दो बॉल्स है दो बॉल्स इनिशली कठी पड़ी थी स्फेरिकल ग्लास के अंदर कठी पड़ी थी Q&Q चार्ज अब Q&Q चार्ज एक दूसरे को क्या करेगा रपल बॉल का जाएगी दूर रुक जाएगी किसमें आगी इन तो अफिर एकुलिब्रम तो चार्ज निकालो क्या होगा question तो फिर भई आ गया एकुलिब्रम में left की force is equal to right की force उपर की force is equal to नीचे की force तो सबसे पहले क्या draw करनी है force तो force draw कर ले पहली force पहली force इसके अंदर ये अगर q charge है ये अगर q charge है तो q q को क्या करेगा अपने से दूर repel electrostatic force ये भी से क्या करेगा repel electrostatic force normal reaction कहां से pass करेगा इस sphere के center से radius इसमें r लेने को कहा गया है इसमें तो normal reaction r या जो भी n इसमें अगर ये r है ये r है और question में गिवन है ये दो बॉल्स के बीच में distance भी आ रहे तो इसका मतलब ये एकुलेटर ट्राइंगल है एकुलेटर ट्राइंगल का मतलब अंगल इनके बीच में कितने है 60 तो अगर ये 60 है तो n के दो components है n sin 60 और n cos 60 तो मतलब कि instead of drawing tension तो ये टेंशन के क्या n cos 60 और mg is equal to क्या n sin 60 तो ऊपर की force is equal to नीचे की force लेफ्ट की force is equal to right क्यों में काम इसे फोर्स ड्राओ करने का और कुछ का मी नहीं है ये देखो तो n sin 60 is equal to mg n sin 60 is equal to mg तो यह से n की value mg by sin 60 और n cos 60 is equal to fc n cos 60 fc का मतलब 1 by 4 by epsilon not qq by r square तो इस n को यहाँ से यहाँ पुट करके answer can be calculate answer तो चलो पर निकाल ही लोगे जो निकालने पर method clear है कर सकते हो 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 ठीक है, यह क्वेस्टन कित्मे हो डाउट है, डाउट है, इसकी ना imagination प्रोड़ सी मुश्किल हो जाती है, शुरु शुरु में बाद में ठीक हो जाएगा यही ऐसे क्वेस्टन और आएंगे तो ठीक हो जाएगा, देखो, ओनलाइन वालों को क्लियर है अचा ठीक है, डाउट है, देखो, इस क्वेस्टन में यह कहा गया है, ए, बी, सी, तीन चार्जेज हैं Q Q Q, 3 कौनर्स पे पढ़े हूएं, साइड A, how many minimum charges should be placed on the circle of radius A, with center at A इस पिरिक्स कि अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम मताईगा, इस पिरिक्स कि अज़से प्रॉब्लम को समझना खरिक्स कि क्या है, क्योंकि क्वेस्टन संदें नियागा, तो जब पर पहले क्वेस्टन समझना है और मैंने माइन करना है, क्वेस्टन की प्लिस्मेंनी चाहिए यह क्या फिर कि स्टैटीजी बनानी है, कि हा यह इस इस तोड दुन निकलेगा, ऐस बड़ाई फिर मैक्स आना चाहिए और फिर कल्कुलेशन भी सही होनी चाहिए तब जाके कहते हैं कि फिरिक्स ठीक है मारी तो एक भी पार्ट कमज़ हो रहे तो फिरिक्स में अटके का कोश्चन तो बहुत सारी चीजी कठी चलती है इसमें तो प्रैक्टिस रिखीक होती है तो पहले कोश्चन समझते हैं कोश्चन यह है कि मेरे को वो कह रहे है कि तीन चार्जिस गिवन है एवीसी पे तो तीन चार्जिस एवीसी पे गिवन है मैं यहां निया ट्रेग्राम बनाता हूं देखो मेरे को इसमें तीन चार्जिस गिवन है एवीसी में जैसे मैं पताया यह लो कितने कितने चार्जिस पताना ज़ा प्लीज क्यू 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 और यह वर्टेक्स ए है राइट वो यह कह रहे है इस क्वेश्चिन में कि मैं एको सेंटर मानते हुए एक सर्कल ड्रॉ करता हूं चलो ठीक है एको सेंटर मानते हुए मैं एक सर्कल ड्रॉ करता हूं यह मैंने एक circle draw कर तिया a को center मांगते हुए वो कह रहे है इस circle के circumference पे बताओ मैं कितने charges रखूँ कितने एक दो तीन ताकि a के ऊपर net force 1 by 4 pi epsilon not q square by a square where a is the radius of circle यह answer आए मतलब वो कह रहा है कि a को center मांगते हुए circle draw करो circle के उपर charges रखो such that a के उपर यही force आनी चाहिए और x-axis के long ही आनी चाहिए यह answer आना चाहिए अब मुझे एक चीद पता है यह charge इस charge को repel करेगी इदर तो मेरा answer यहां पर तो आनी पाएगा अब इसकी वज़े से तो इक काम करते है एक charge आप इसके circumference पे circle के circumference पे यहां रखो ताकि यह charge इस charge को क्या करेगी रिपल और यह charge भी क्या करेगी रिपल ताकि इसका effect क्या हो जाए cancel चलो काम खतम हो गया ठीक हो गया अब ये charge भी इसे क्या करेगा अब इधर की जापती भी force इधर भी force लगाएगी नी तो एक charge आप यहाँ पे रखो ताकि ये charge इस charge को repel करे और ये charge इसे repel करे और आपस में क्या हो जाएं cancel, clear है अब ऐसा करने से problem हो गई, क्या net force क्या गई, 0 इसने उसको cancel किया, इसने उसको cancel बचा गया, कुछ भी नी, एक काम करो आपको force यहाँ चाहिए ना, तो आप exactly यहाँ पे charge लखो Q Q चार्ज अब यहाँ रखोगे तो ये charge Q को repel करेगा ती force से answer आगया answer आगया, ये तो चाहिए था तो इसका मतलब इसके effect को cancel करवाया, इसको cancel करवाया और इसने अपना answer दे दिया तो Q मिला के आपने कितने charge इत रखे एक, दो और तीन charge इत अंसर है इसका पॉइंट समझ में आ रहे है कि मेरको मेरा answer इस तरफ ही चाहिए था अब एक student उसे बैच में कह रहा था बोड़ा कि अगर ऐसा ना given होता कि इस तरफ ही answer चाहिए, कोई direction ना given होती, फिर क्या answer होता one charge ऐसा क्यों, क्योंकि अगर मालो इसमें ना given होता कि मेरे को force x में ही चाहिए था, वो x में करने के लिए इनके effect मुझे cancel करने पड़े और एक और charge प्लेस करना पड़ा पर अगर ऐसा कुछ ना होता तो फिर में एक charge की force को cancel करवा देता, दूसरे ने answer देते ना answer, तो one charge ही answer होता ये वाली ये charge, इस charge को यह रिपल नी करेगा तभी x-axis में आंसर आएगा जब इसकी straight line में होगा एक ही line में होगा ना क्योंकि net answer x में ही चाहिए उसे along x-axis हमारी cancel कैसे हो रही है बाक्यों की cancel करके x में लिए आए, हाँ, ऐसे method समझ में आ रहा है सबको point clear है आँ तो कैसे फिर answer ही नी आएगा अगर लोग रहे तो कोई nobody's गशे बचे faris यूबाचे जाएगा तो आएग एगा झी चाहिए रहे ढते ही वसलानषा प्रिदिन कंपनेगे देएगा टो दे खिंगा भी एगा और उसेदीट इसकी अशThe एक यह कोश्चन था 13 कितने लोगों का हो गया थोड़ा ना डाइगराम ध्यान से देखने वाला है कुछ इसके अंदर भी अंगल थोड़े से ध्यान से और स्केल से वेक्टर डॉप करोगे तो यह अंसर आएगा देखो इसके अंदर वो क्या कहा है कि आप similar charges given है D पे, C पे, B और O पे Q, Q, Q और Q ठीक अब वो क्या कह रहा है कि सबका distance A, A, A and A Forces of repulsion experienced by charge O, O पे जो force लगेगी कौन लगाएगा D लगाएगा, C लगाएगा B लगाएगा, तीन-तीन लोग है force लगाने के लिए तो जो भी यह forces लगाएगे due to B and D उसने का O पे कौन force लगाएगा B लगाएगा and O पे और force कौन लगा रहा है D लगाएगा यह जो भी forces लगाएगे इनकी force along CO equal है Along CO equal का मतलब क्या है तो आप बड़ा diagram बनाता हूं वो यह कह रहा है कि suppose करो आपके पास 1,4 जीरा 1,4 जीरा 1,4 जीरा और 1,4 जीरा ठीक है वो यह कह रहा है कि D O के उपर force लगाएगा बिलकुल लगाएगा कहा लगाएगा यह लगाएगा रिपनसिफ पॉर्स लगाएगा फिर वो कहता है कि B B B O के उपर force लगाएगा ये लगाएगा ये भी लगाएगा बिल्कुल सही है अब वो गहते है जो B force लगाएगा O पे और जो D force लगाएगा O पे उनकी value equal है नहीं ये नहीं कहा उनकी value along CO equal है ये CO की line है इस line के along equal है यानि कि मेरे को इसका component इसके उपर निकालने है और इसका component इसके उपर निकालने है वो component component की value equal है और वो component किसके along लेने along CO तो CO के along equal है तो rule समया है वो क्या कह रहे question में इस इसने question में ये कहा कि यहाँ पे D force लगाएगा O पे B force लगाएगा O पे तो इस force की value along CO and इस force की value along CO बराबर है तो अब़िए काम करें पहले इस force को निकालते है इस component निकालते है इस force को निकालते है component निकालते है दोनोh components को equal कर यहाँ answer आ जायगा अपने यहाँ तो देखो कैसे इसके अिस इन्दर जैसे suppose यह थोड़ा बढ़ा करके देखते हैं ठीक इसके अंदर सबसे पहली चीज़ Angles given क्या है इसको एक बड़ा ध्यान से देख लेते हैं देखो आपको यह angle कितना given है theta 1 यह कितना given है theta 2 और यह कितना given है theta 3 आप मुझे सिर्फ ये बताओ कि अगर मैं कहूं कि मुझे ये एंगल चाहिए तो मैं शेड कर रहा हूँ ये जो एंगल होगा वो वर्टिकली ओपोजिट एंगल है इसके साथ राइट तो अगर ये एंगल ये एंगल टोटल थीटा 3 है ये थीटा 2 है तो ये एंगल कितने है थीटा 3 माइनस थीटा 2 है तो अगर ये थीटा 3 माइनस थीटा 2 ये भी क्या होगा थीटा 3 माइनस थीटा 2 क्या step क्लियर है पहला ठीक है similarly अगर मेरे को ये एंगल चाहिए मैं शेड कर रहा हूँ ये एंगल and ये वला एंगल और वर्टिकली opposite एंगल तो अगर ये एंगल टोटल थीटा 2 है ये थीटा 1 है तो ये कितना है थीटा 2 minus तो सही है ये एंगल भी तो वर्टिकली ओपोजिट से तोनों एंगल आ गई है clear है या तक ठीक good out इसमें अब इसमें इस force का component along this line क्या बनेगा this force into cos of थीटा 3 minus थीटा 2 और इस force का component इसके along क्या बनेगा f of do cos of थीटा 2 minus थीटा 1 और वो क्या कह रहे है ये दोनों forces की value exactly same है तो equate करके देखें तो इस question में ये forces को हमने निकाला ये forces को हमने निकाल दिया अब इनके components को equate करते है तो components में equate करने का मतलब yellow ये दोनों components में क्या कर दिया इनने equate कर दिया yellow force का magnitude charges का बराबर है तो ये cut जाएगा और अंदर वाले angle equate हो जाएगे equate होके ये आपका option आ जाएगा answer आ जाएगा अंदर कुछ नहीं है इसके force equate करके angle की ratio angle के बीच में relation निकाले है क्या relation है तो क्या ये points अब को समझ में आ रहे है सारी गेम सिरफ सिरफ और सिरफ प्रैक्टिस की है आप अगर ये उच्छो मुझसे कि सर इस आज के lecture में से या पुराने lecture में कितना आएगा paper में CBSE में दो नंबर का आएगा कॉंपटिशन में शायद एक नंबर एक कोश्चन आजाए शायद आपको गए फिर ये चार लेक्टिर किस लिए ये ब्रेन की एक्सराइज है ये ब्रेन की ट्यूनिंग हो रही है कि आप चार्जिस को ठीक तरीके से पहले समझ लो आपको confusion नाओ कि कौन सा वेक्टर कहां पर लगेगा ये उसी की practice हो रही है और कुछ नहीं हो रहा तो point clear है यहां तक, online वालों clear है तो अगली बार हम निया chapter स्टार्ट करेंगे electric field, बहुत सही chapter है, easy chapter है और आपको easy भी लगेगा क्योंकि अब नहीं already की आ हुआ है इससे नीचे रहेगा तिक, जा सकते हो